जिले के रतनपुर में आज भाजपा कार्यकर्ताओं से भरी बस दुर्घटनाग्रस्त हो गई। हादसे में तीन लोगों की मौत हो गई है, जिसमें विश्रामपुर भाजपा मंडल के दो कार्यकर्ता और बस ड्राइवर भी शामिल है। एएसपी राहुल देव शर्मा ने बताया कि ये सभी लोग बस में सवार होकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सभा में शामिल होने के लिए अंबिकापुर से रायपुर जा रहे थे। इस दौरान बेलतरा के पास हाईवे में बस अनियंत्रित होकर खड़े ट्रेलर से टकरा गई। इस हादसे में दो कार्यकर्ताओं की मौके पर ही मौत हो गई, वहीं कुछ लोगों को गंभीर चोटें आई हैं। एक अन्य बस के कार्यकर्ताओं ने घायलों की मदद की। सूचना पर पुलिस की टीम मौके पर पहुँची। जवानों ने घायलों को तत्काल रतनपुर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र भेजा। वहीं अन्य घायलों को प्राथमिक उपचार के बाद बिलासपुर के अस्पताल में दाखिल कराया गया है। टक्कर इतनी जबरदस्त थी कि बस बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गई। बस में 40 कार्यकर्ता सवार थे। इस बीच रायपुर में भाजपा की विजय संकल्प महारैली को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस घटना पर शोक व्यक्त करते हुए भाजपा के तीन कार्यकर्ताओं की मृत्यु पर श्रद्धांजलि दी। इधर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने मृतकों के परिजनों को चार चार लाख रुपए मुआवजा देने का ऐलान किया है। भाजपा ने भी पाँच पाँच लाख रुपए आर्थिक सहायता देने की घोषणा की है।